आपको तो पता ही है कि प्रकाश की तरंग एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक सीधी रेखा में जाती है। इस मार्ग को प्रकाश की किरण कहते हैं और अनेक किरणों को प्रकाश की शलाका कहा जाता है। लेंसेस का बर्ताव समझने के लिए हमें किरणों के आरेख से काफी मदद मिलती है। आज हम गोलाकार सतह से प्रकाश का किस प्रकार अपवर्तन होता है यह सीखेंगे। इसके बारे में अध्ययन करते समय हम अपवर्तन के मूलभूत सिद्धांतों का आधार लेने वाले हैं। क्यों न प्रस्तुत सिमुलेशन के जरिए हम इस बात को समझें। आप इसे इंटरनेट पर simbucket.com पर देख सकते हैं। इस सिमुलेशन में प्रतिबिंब तैयार करने के लिए हम मोमबत्ती, उत्तल लेंस और अवतल लेंस का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर प्रकाश का स्रोत मोमबत्ती है। हम मोमबत्ती और लेंस के बीच की दूरी को बदल सकते हैं। हम स्लाइडर की सहायता से मोमबत्ती की ऊंचाई को भी कम अधिक कर सकते हैं। यह एक द्विउत्तल या बाइकॉन्वेक्स लेंस है। इस लेंस का नाभीय अंतर भी स्लाइडर की मदद से बदला जा सकता है। लेंस का नाभीय अंतर दो बातों पर निर्भर करता है। लेंस जिस पदार्थ से बनी है उसका अपवर्तनांक अर्थात अपवर्तन को बताने वाला अंक और दोनों लेंस की वक्रता अर्थात वे कितनी गोल हैं। द्विउत्तल लेंस के दोनों केंद्र बिंदु प्रकाशीय केंद्र से समान अंतर पर होते हैं। वस्तु के किसी एक भाग पर फोकस करना अर्थात वहां पर केंद्र बिंदु होना, इसे प्रकाश के स्रोत को पहला केंद्र बिंदु कहा जा सकता है और दूसरा भाग दूसरा केंद्र बिंदु कहा जा सकता है। लेंस के द्वारा किसी प्रतिबिंब को पाने के लिए हम किसी एक बिंदु से वस्तु पर पड़ने वाली कोई भी दो किरणों का विचार कर सकते हैं। यह यह बताना जरूरी है कि प्रकाश के स्रोत से निकलने वाली और भी किरणें होती हैं, पर वे अक्ष के साथ समांतर नहीं होती हैं और ना ही वे केंद्र बिंदुओं से गुजरती हैं। ये किरणें प्रतिबिंब के निर्माण में अपना योगदान देती है। इन किरणों के पथ के बारे में अनुमान लगाना या उनकी गणना करना संभव होता है, पर इस समय हम केवल लेंस किस प्रकार से काम करती है इसके बारे में अध्ययन करने वाले हैं। अतः जिन किरणों का जिक्र हमने पहले किया है उतना ही पर्याप्त है। अपवर्तन के नियमों का उपयोग कर हम इन किरणों के मार्ग का पता लगा सकते हैं और उन बिंदु का भी पता लगा सकते हैं जहां पर ये अपवर्तित किरणें मिलेंगी या मिलती हुई दिखाई देंगी।
मुख्य किरणें। किरण लेंस के मुख्य अक्ष से समांतर होती है और अपवर्तन के बाद दूसरे मुख्य नाभि से गुजरती है। यदि लेंस के प्रकाशीय केंद्र से गुजरती है, तब उसमें अपवर्तन के बाद भी कोई विचलन नहीं होता है, अर्थात वह दिशा नहीं बदलती है। यदि किरण मुख्य नाभि से होकर गुजरती है तो वह अपवर्तन के बाद मुख्य अक्ष से समांतर उभरती है। अवतल लेंस के मामले में ये किरणें अलग प्रकार से वर्तन करती हैं। लेंस और वस्तु की दूरी। जैसे जैसे वस्तु और लेंस के बीच की दूरी बदली है, वैसे वैसे प्रतिबिंब के आकार और स्थिति में भी परिवर्तन आया है। अवतल लेंस। हम निम्नलिखित दो नियमों के आधार पर अवतल लेंस द्वारा निर्माण होने वाली प्रतिबिंब के प्रकृति के बारे में अध्ययन करेंगे। एक, जब आपातित किरण मुख्य अक्ष से समांतर होती है, तब अगर हम अपवर्तित किरण को पीछे की ओर बढ़ाएँ तो वह केंद्र बिंदु से होकर गुजरती है। दो, जब आपातित किरण केंद्र बिंदु से होकर गुजरती है, तब अपवर्तित किरण मुख्य अक्ष से समांतर होती है। वस्तु को जब प्रकाशीय केंद्र और अनंत दूरी के बीच विभिन्न स्थानों पर रखा जाता है, तब उस वस्तु के आकार में क्या परिवर्तन आता है, इसका निरीक्षण करें। लेंस के नाभ्यांतर में परिवर्तन के कारण भी वस्तु का आकार बदल सकता है, पर ऐसा करने से उस प्रतिबिंब के प्रकृति में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं आता है। यह प्रतिबिंब हमेशा वस्तु की अपेक्षा आभासी और सीधा और आकार में छोटा होता है। अगर हम लेंस का व्यास बढ़ाएँ, तब उसका क्षेत्र बढ़ता है और अधिक प्रकाश उसमें से गुजरता है, जिसके फलस्वरूप अधिक उजला प्रतिबिंब प्राप्त होता है। इस सिमुलेशन से हम अपसारी और अभिसारी लेंस द्वारा निर्माण होने वाले प्रतिबिंब के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।